Herbal remedies and nature's treasure में स्वागत है। एक natural Immunomodulator की बात करेंगे। ashwagandha आपने ज़रूर सुना होगा, ayurveda की महान औषधि है। Withania somnifera और winter cherry भी कहते हैं। रेड कलर की आप चेरीज देख रहे होंगे, इसको हम winter cherry भी कहते हैं। इसके अंदर से निकलने वाली जो नीचे रूट होती है, मुख्यतः औषधीय उपयोग के लिए उसका उपयोग किया जाता है। कहीं-कहीं लीव्स और इसके सीड को भी बताया जाता है। इसके अंदर जो नीचे जड़ निकलती है, उस जड़ के अंदर असगंध या ashwagandha, इसीलिए उसको हम कहते हैं। जैसे कि अस्तबल में स्मेल आती है, इसी प्रकार से उस लकड़ी के अंदर जो नीचे निकलती है, इसकी जो जड़ होती है, उसके अंदर अस्तबल जैसी स्मेल होती है और इसीलिए उसको हम असगंध या ashwagandha कहते हैं। साथियों, किस प्रकार से आप इसको उपयोग कर सकते हैं? Inflammation को दूर करने के लिए क्या कर सकते हैं? इसके पत्र को पेस्ट बनाकर सूजन को कम करने के लिए अप्लाई कर सकते हैं। पत्र और इसके बीज एक्सटर्नल एप्लीकेशन के लिए, बाह्य उपयोग के लिए उपयोग में ला सकते हैं, लेकिन इंटरनल एडमिनिस्ट्रेशन के लिए उपयोग में नहीं लाना चाहिए। इंटरनल एडमिनिस्ट्रेशन के लिए आप इसकी जड़ का उपयोग करें। 18 महीने बाद जब इसकी जड़ मैच्योर हो जाती है तो उसको हार्वेस्ट करके उसको निकाल कर उसका चूर्ण बना लेना चाहिए और उसके चूर्ण का उपयोग हम ट्यूमर्स के निराकरण के लिए, शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए Immunomodulator का कार्य करता है और मोटापे को कम करने के लिए उपयोग में लाते हैं। वाजीकरण के लिए भी इसकी जड़ का उपयोग किया जाता है। साथियों, इसकी जो जड़ का पाउडर होता है हमारी इम्यूनिटी को तो बढ़ाता ही है, बार-बार होने वाली बुखार को भी ठीक करता है, दुग्ध वर्धन का कार्य करता है, वंडरफुल गैलेक्टोगॉग है। अब लेना किस प्रकार से है ये आपको ज़रूर पता होना चाहिए। उसका अगर हम अकेले उपयोग में लाते हैं, एक औषधि की अगर बात करें तो उसको हम दूध के साथ सेवन करना चाहिए। वैसे तो ashwagandha का जो योग है वो शतावर के साथ सबसे उत्तम बताया गया है। शतावर और ashwagandha बराबर मात्रा में जब हम इस्तेमाल करते हैं तो ये liverdetox का भी काम करता है, यूरोलिथियासिस की समस्या को भी दूर करता है। अगर कहीं स्टोन की समस्या है तो उसको भी ये दूर कर देता है, Inflammation हो उसको कम करता है और मानसिक तनाव, anxiety और डिप्रेशन को दूर करता है। Free radical scavenging activity इसकी है और एनीमिया अगर किसी को है उसको भी ये दूर करता है। ब्लड के प्यूरिफिकेशन में विशेष रोल इसका होता है। मित्रों, पार्किंसन एक डिसीज़ है जो, जो ब्रेन में एसिटाइल कोलिन के बढ़ने के कारण होती है और अनकंट्रोल मूवमेंट्स हो जाती हैं। उसको कम करने के लिए, यानी कि मैं कहूँ एंटी पार्किंसन एक्टिविटी के लिए, उस पार्किंसन की बीमारी से लड़ने के लिए आपको ashwagandha के चूर्ण का शतावर के साथ सेवन करना चाहिए। और अगर दूध मिलाकर सेवन नहीं कर सकते हैं तो शुद्ध शहद के साथ आप इसका उपयोग कर सकते हैं। ये ट्यूमर को भी दूर करता है, शरीर के अंदर जो पित्त के बढ़ने से और अनकंट्रोल्ड वात कंडीशन में अगर ट्यूमर हो जाता है तो उससे बचाता है। अग्नि प्रदीप्त करने वाला होता है, वात का शमन करने वाला होता है। वात और पित्त के शमन करने के बाद शरीर के टॉक्सिन्स को दूर करता है, शरीर को रिजुवनेशन प्रोवाइड करने का कार्य करता है, मोटापे को कम करता है और बैड cholesterol के लेवल को भी ये डाउन करता है। साथियों, ध्यान ये रखना है, ज़्यादा मात्रा में अगर आप वीक हैं, फिजिकली वीक हैं या फिर कार्डियक प्रॉब्लम है, हार्ट से संबंधित समस्या है, तो इसका सेवन कंट्रोल्ड अमाउंट में करें, ज़्यादा मात्रा में ना लें। मित्रों, ज़्यादा मात्रा में लेने से हाइपर एक्टिविटी कॉज करता है, तो ये ध्यान हमें रखना पड़ेगा। हाइपर एक्टिविटी और कॉन्स्टिपेशन के बचने के लिए लिमिटेड अमाउंट में इसका सेवन कीजिए। एक समय में तीन से चार ग्राम से ज़्यादा सेवन नहीं करना चाहिए और लंबे समय तक अगर आप सेवन करते हैं तो तीन महीने बाद कम से कम पंद्रह दिन का आपको ब्रेक करना ज़रूर चाहिए। धीरे धीरे क्या होता है कि हमारी इम्यूनिटी, क्योंकि ये Immunomodulator भी है तो natural इम्यूनिटी भी हमारी सप्रेस हो सकती है, तो तीन महीने बाद हमें इसका उपयोग बंद करके पंद्रह दिन का ब्रेक करके फिर से रिस्टार्ट करना चाहिए। साथियों, इसका propagation आप ये जो बेरीज़ देख रहे हैं इसके माध्यम से कर सकते हैं। इनके बेरीज़ के अंदर निकलने वाला जो बीज होता है इसको हम साफ़ कर लेते हैं, पल्प को रिमूव कर लेते हैं और इनको सुखाकर इनके बेरीज़ से निकलने वाले जो बीज हैं इनसे इसका हम propagation कर पाते हैं। इन्हीं बीजों से propagation होता है। इसके जड़ से भी इसका propagation किया जाता है और कमर्शियल वायबिलिटी को देखते हुए इसके cultivation करना बेहद आसान है। एडिशनल इरिगेशन फैसिलिटी की आपको आवश्यकता नहीं पड़ती है। वीड भी इतने परेशान नहीं करते हैं cultivation करते समय, वीड की समस्या भी नहीं होती है और ड्राई क्लाइमेट में, एरिड जोन में भी बहुत अच्छा ये हो जाता है। राजस्थान की ashwagandha, राजस्थान में पाए जाने वाली नागौर की ashwagandha को सबसे उत्तम बताया गया है औषधीय गुणों के लिए। हालांकि कम इरिगेशन और कम cultivation कॉस्ट में होने वाला एकमात्र ये प्लांट है। आप इसको cultivation कर सकते हैं, कमर्शियल cultivation कर सकते हैं। ayurveda के विभिन्न फॉर्मुलेशन में इसका इस्तेमाल किया जाता है। वाजीकरण के लिए भी इसका इस्तेमाल करते हैं। वंडरफुल natural aphrodisiac है। इस प्रकार से आप इसको उपयोग कर सकते हैं। आजकल एंटी रिंकल एक्टिविटी के लिए इसके पत्र का एक्सट्रैक्ट भी इस्तेमाल किया जा रहा है और एंटी एजिंग एक्टिविटी के लिए भी इसका हम इस्तेमाल करते हैं। विभिन्न प्रकार के औषधीय गुणों के लिए इसका उपयोग किया जाता है। आप इसको ध्यान से देखिए, इसको पहचानिए और दैनिक जीवन में इस्तेमाल कीजिए। मित्रों, इस प्लांट के रूट का उपयोग आप natural supplement के रूप में कर सकते हैं। सिंथेटिक supplement से आप बच सकते हैं। स्टेरॉयड कंटेनिंग जो सिंथेटिक जिम में इस्तेमाल किए जाने वाले प्रोडक्ट हैं वो आपके वाइटल ऑर्गन्स को नुकसान पहुंचाते हैं। इस दृष्टि से देखा जाए तो ashwagandha की रूट natural supplement का वंडरफुल कार्य करती है। आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और ध्यान एक ये भी रखना है कि प्रेगनेंसी के समय इसका सेवन ना करें और पोस्ट प्रेगनेंसी आप दुग्धवर्धन के लिए लैक्टेटिंग मदर्स इसका सेवन कर सकती हैं। गुणकारी होता है, बार बार होने वाले बुखार से बचाता है। इसका सबसे सेफेस्ट उपयोग शतावर के साथ ही बताया गया है। तो ashwagandha और शतावर को बराबर मात्रा में लेकर दुग्ध के साथ सेवन करें या अच्छी क्वालिटी का शहद मिल जाए तो उत्तम होता है। जानकारी को ज़रूर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद। कल फिर मिलेंगे एक नए प्लांट के साथ। प्रणाम, नमस्कार।